हनुमानगढ़ में लगातार जिस प्रकार से जल स्तर घग्गर नदी का लगातार बढ़ रहा है, उसके अलावा अगर मैं बात करूं फ़िलहाल फ़िलहाल मैं बहलोल नगर के कोजवे पे खड़ा हूं। अगर कोजवे की स्पीड की अगर मैं बात करूं, जिस प्रकार से पानी जिस रफ्तार से आ रहा है, उस अगर रफ्तार की बात करूं तो काफ़ी रफ्तार में बढ़ोतरी हुई और इसके साथ जो लगातार पानी है वो भी बहुत ज़्यादा मात्रा में बढ़ा है और इस पानी के बढ़ने के साथ साथ ही काफ़ी समस्याएं सामने लेकर आया है। और तमाम वो चीज़ें जो आपको दिखाना चाहूँगा, ग्राउंड हम जीरो पर है, ये फ़िलहाल फ़िलहाल तेज़ बारिश हो रही है और बारिश के बीच में जिस प्रकार से यहाँ के जवान डटे हुए हैं, यहाँ के प्रशासनिक अधिकारी डटे हुए हैं और तमाम वो लोग जो कहीं ना कहीं शहर को, गांव को और कस्बे को बचाने के लिए, खेतों को बचाने के लिए तमाम वो अधिकारी है वो लगातार काम कर रहे हैं। एक बाल वाहिनी आपको नज़र आए आएगी। इस बाल वाहिनी में बरसात के समय में जो है पुलिस के लिए ये एक रहने का स्थल बन चुका है, यानी शरणस्थली। इसके अलावा अगर मैं आगे की बात करूं तो आपको नज़र आ जाएगा एक ट्रॉली है, उस ट्रॉली में पॉलीथीन लगाया गया चारों तरफ ताकि उनके जो भी रहने के जो भी सामान है, चाहे चारपाई हो या तमाम वो चीज़ें जो कहीं ना कहीं रहने के काम आती है, वो सारी सामान जो उसमें रखा गया ताकि सामान किसी तरीके से भीगे नहीं। मैं फिर आपको उसी उसी तरफ ले ले जाना चाहूँगा जिस प्रकार से लगातार पानी की मात्रा बढ़ रही है, वो खतरे की घंटी है और अगर ये बरसात लगातार यूँ ही होती रही तो पता नहीं चलेगा। तटबंध वैसे भी बहुत कमज़ोर हो चुके हैं क्योंकि काफ़ी दिनों से जो है लगातार पानी आ रहा है। अब अगर यूं ही पानी बढ़ता गया, कई जगह पर हमने देखा है कि एकदम तटबंध के जो बिल्कुल ऊपर से या फिर एकदम पास में पहुंच चुका है। अगर ये पानी बढ़ता गया तो कहीं ना कहीं खतरे के निशान हो सकता है। यहाँ के आसपास के लोगों को खाली करने के लिए कई बार कह कहा जा चुका है। इसके अलावा चेतावनी जारी की जा चुकी है, अपील जारी की जा चुकी है। तमाम लोग जो हैं वो जो कुछ जो है निचले इलाके में, बहुत ज़्यादा निचले इलाके में है, तो उनको शेल्टर हाउस में भी शिफ्ट किया जा रहा है। तस्वीरों में मैं आपको फिर दिखाना चाहूँगा किस प्रकार से पुलिस जवान और तमाम प्रशासनिक अधिकारी और तमाम वो लोग जो कहीं ना कहीं इनकी ड्यूटियाँ यहाँ पर तैनात, वो बरसात के दौरान भी डटे हुए हैं और ये देख रहे हैं भी किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत, लीकेज या कोई चीज़ हो, कहीं से टूटने की कोई सूचना मिले तो ये प्रयास कर सके। हालांकि सबसे बड़ी समस्या ये है भी अगर ये बरसात इसी तेज़ी से चलती रही या इसी तरीके से लगातार चलती रही तो मेन पावर तो ख़त्म हो ही जाएगी। इसके अलावा मशीनें जो भी है, चाहे जेसीबी है, चाहे ट्रैक्टर है, चाहे ट्रॉली है, इसके अलावा तमाम वो चीज़ें जो कहीं ना कहीं तटबंध को बांधने में काम में आती है, तो वो तटबंधों तक पहुंचने के लिए काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। क्योंकि हनुमानगढ़, पीलीबंगा और टिब्बी में एक चीज़ समानांतर है, क्योंकि यहाँ पर जो मिट्टी है वो काफ़ी चिकनी है और उस पर किसी भी प्रकार का वाहन नहीं चलाया जा सकता और इसके अलावा पैदल भी चलना मुश्किल हो जाता है। मेरे साथ प्रशासनिक अधिकारी है, बरसात का समय है और आप यहाँ मौजूद है, किन किन मुश्किलों का भी फ़िलहाल सामना करना पड़ रहा है?
देखिए, अभी तो क्या है कि जो डोलों के पास में जो मिट्टी है वो काफ़ी चिकनी मिट्टी है जिस कारण चलना भी मुश्किल है, वाहन चल नहीं पाते हैं। इसके लिए हम क्या कर रहे हैं कि ट्रैक्टर का यूज़ कर रहे हैं। जहाँ भी हमें डोले कमज़ोर होने की सूचना मिल रही है वहाँ ट्रैक्टर का यूज़ कर रहे हैं, उन पर चैन वगैरह लगाकर हम वहाँ पहुँचने का प्रयास कर रहे हैं। तो बरसात के कारण सबसे बड़ी समस्या तो यही आ रही है कि वहाँ पर साधन जाने की सबसे बड़ी दिक्कत हो रही है।
अभी पानी का लेवल लगातार बढ़ रहा है, तो कल रात भी कोई पानी पानी का लेवल आपको लगा वो बढ़ा हो?
देखिए, पानी लगातार करीब अड़सठ सौ क्यूसेक पानी जो है वो आया है और पानी जिस हिसाब से पीछे बढ़ रहा है तो लगातार एडवाइजरी जारी हो ही रही है प्रशासन की तरफ से कि पानी बढ़ रहा है, इसलिए हम सभी प्रकार के जो प्रिकॉशंस है वो ले रहे हैं और साथ ही साथ हम सतर्क भी हैं और जनता को भी यही लगातार संदेश दे रहे हैं कि वो जागरूक रहें, सतर्क रहें, क्योंकि पानी के जल स्तर में जिस प्रकार से बढ़ोतरी हो रही है उसमें सभी को मिलजुल के काम करने की आवश्यकता है।
आप कब से यहाँ तैनात है, कितने दिन से यहाँ हैं?
सर चौदह तारीख से हम यहाँ पे लगातार तैनात हैं।
और अब बरसात आई है, अब इसमें सहारा लेके बैठे हो, कब से ये बरसात चल रही है?
सर कल बारिश आई थी तो गांव वालों ने हमारा सहयोग किया, ये वैन ला के खड़ी कर दी यहाँ पे और आगे ट्रॉली में हमारा जो चारपाई है कोई और ओढ़ने पहनने का जो सामान है वो वहाँ पे रख दिया एक बार, और गांव वाले सहयोग कर रहे हैं, ऐसी बात नहीं है हमारा भी, और हम भी लगातार उनको सूचना दे रहे हैं जो आगे से सूचना हमको प्राप्त हो रही है।
यहाँ पे एसडीआरएफ के जवान भी जो है वो यहाँ से थोड़ी दूरी पर तैनात है और वो दूसरे कोचवे पे तैनात है, क्योंकि वहाँ पे थोड़ी सी जो बहुत ज़्यादा नज़दीक गांव है, इसलिए तस्वीरों में मैं दिखाना चाहूँगा किस तरीके से पुलिस जवान या तमाम जो यहाँ पे ड्यूटी देते हैं उनका ये सामान किस तरीके से ट्रॉली में रखा गया ताकि इन्हें भीगे नहीं और, और भीगने के बाद जो है इनको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि रात को इन्हें सोना भी है या खाना भी खाना है, तमाम चीज़ें की व्यवस्थाएं जो है ये कर रहे हैं। और जैसा कि इन्होंने बताया भी गाँव से लेकर तमाम प्रशासनिक अधिकारी अलर्ट पे हैं, गाँव के लोग भी सहयोग कर रहे हैं। और अब फ़िलहाल सभी के सामने एक ही चुनौती है भी घग्गर नदी अगर टूटती है तो उसको उससे गांव, शहर, कस्बे और आम लोगों को कैसे बचाया जा सकता है। हनुमानगढ़ से मेरे सहयोगी राकेश छिम्पा के साथ कुलदीप शर्मा, रिपोर्ट एक्सक्लूसिव।